हेलो दोस्तो फिर सेख बाड़ स्वागते आपका हमारी चैनेल के नई वीडियो में मैं हूँ आपका दोस इंजेनेर सागर तो दोस्तो आज आपके साथ शेर करने वाले एक खापी खूसरत हाउस प्लैन का नक्षा जिसकी प्लोट की साइज रहेगी 40 स्पीड बाई 30 स्पीड इसमें हमने हमारी क्लाइन की रिक्वार्मेंट की इसाफ से एक नक्षा बनाया हुआ है पूरा डिटेल में समझे वाले किस तरह बनाया है तो वीडियो के साथ बने रहे है चैनल पे नई है तो चानल को जरू सब्सकाइब पर लिए बिल आइकन को प्रेस कर लिजिए ताकि आने वाली हमारी नई वीडियो का नोटिपिकेशन आपको टाइम पे मिल सके तो यहाँ पे देख सकते है पच्छी मगी प्लोट रहेने वाला है इसके नौर्थ इस और साउथ की तरफ दुसरे के मकान रहेने वाली है मतलब उस तरफ आपन वेंटिलेशन नहीं दे सकते हैं कुछ के प्लोट में वेंटिलेशन एज्जेस किया हुआ है तो सामनी के तरफ यहाँ पे देख सकते हैं 8 पिट वाइट का गेट डिया हुआ है देन उसके बाद यहाँ पे हमने सीडिया डिजाइन की हुई है सीडियो के निचे आपको टोलेट मिलता है 4 पिट बाइ 6 पिट करेगा सीडियो की स्टार्टिंग यहाँ से होती इस तरह हम गुम के उपर के मंजिल पे जा सकते हैं यहाँ पे आपके कुछ टेप रहने वाली है जिससे में इस बारामदे पे पहुच जाते है hai और देन उसके बाद सीडिया यूस कर सकते है देन उसके बाद बेंडोर यहाँ पे देख सकते हैं वे स्पेसिंग रहने वाला है यहाँ पे आपको कापी बड़ा ड्रोइंग हॉल मिलता है तो यहाँ पे नौर्थ की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे आपने लगब चार पिट का स्पेस छोड़ दिया हुए पे इंटिलेशन परपस के लिए यहाँ पे आप गार्डन भी डिजाइन कर सकते हैं देन उसके बाद यहाँ पे एक ओपनिंग मिलते हैं जिस्ते हम लॉ पे टीन इंच इसमें यहाँ पे बेड रहेगा यहाँ पे अलमिरा का पोर्शन डिजान किया गया है वेंटिलेशन की बात करें तो विसकी तरफ से आपन वेंटिलेशन दे सकते हैं यहाँ पे देख सकती विंडो हमने डिज़न की हुई है इस वाली बेडरूम का ओट्रेश यहाँ पे हमने तीन फिट वाइट का वाशीरिया डिजन किया हुआ है चवड़ा है उसकी बारा फिट चारेंज रहेगी लंबाई तीन फिट रहने वाली है यह ओपन टू स्काय रहेगा यहाँ पर के मजल भी बनाते है तो यहाँ पे स्लैब नहीं डलवाना है ताकि यहाँ स इसको वेंटलेशन हो जाता है देन उसके बाद यहाँ स्टोरूम का प्रोवजन दिया गया है फाच़ पिट आटन पा चरपिट चेंज का इसके उपनी यहाँ से रहेगी सेप्रेट से पूजा रूम का प्रोवजन हमने यह पे डिजन किया हुआ है तीन फिट नो इंच बै चार फिट का पूझा भी यहाँ पर आपको देखने को बिलता है और यहाँ पर सेकंड नंबर का बेडरूम डिजन किया है जैसे के हमारे क्लाइंट की रिक्वायर्मेंट है तो बेडरूम की साज रहेगी बारा फिट बै दस फिट आट रहेगी यहां पर बेड रहेगा यहां पर अलमरा रहेगी वेंटिलेशन किलिए विंडो यहां पर डिजन की गई है और यहां पर सिब बातरूम बनाया हुआ है ना किट टोईलेट बनाया हुआ है मतलब यहां पर उसकी साज रहेगी 3-pit 9-6-pit 3-inch तो दो दोस्तो इस तरह डिजन के याद आया था 40 फिट बाई 30 फिट में आप इसे 30 फिट बाई 40 फिट भी कंसिडर कर सकते अगर आपके प्लॉट के साज रहने वाली है तो इसको मैं थोड़ा छोटा करता था हूँ ताकि आपको पूरी अच्छी तरके से समझ में आ सके अगर आपको इसका क्रिंचोट लेना है तो आप क्रिंचोट भी ले सकते हैं तो दूस्तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जलूब बता ही अपने दोस्तों रिस्यदारे को साथ शेर करें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राब करना ना भूले टैंक्यू पर वाचिंग गाईज